इस बज़ट सत्र में मिल सकती है किसानों को सोगात बढ़ सकती है रकम आज के समय में 6,000 प्रतिसालाना मिल रही है तो इस राशी में बढ़त हो सकती है 2019-2020 के लिए कारोबारी साल में एग्री बजट आवंटन 1.5 एक लाग करोड रुपे था जिसे मामूली सा बढ़ा कर फाइनेशल साल 2020-2021 के लिए 1.54 लाग करोड कर दिया गया इसके लावा ग्रामीन विकास के लिए आवंटन भी 2019-2020 में करीब 1.46 लाग करोड रुपे के तुलना में 2020-2021 में बढ़ा कर एक दशन्वलफ 4.4 लाग करोड रुपे कर दिया गया था पी-म क्रिशिस इंचाई योशना के तह 2019-2020 में 9,682 करोड से बढ़ा कर 2020-2021 में 11,127 करोड रुपे और पी-म फसल बीमा योशना के तह 2019-2020 में 14,000 करोड रुपे से बढ़ा कर 2020-2021 में 15,695 करोड रुपे कर दिया गया था भार सरकार पी-म किसान सम्मान निदी स्कीम के तहत देश के 9,885 करोड फार्मर्स को सालाना 6,000 रुपे, 22,000 रुपे की किष्ट में मदद करती है यदि आपको पी-म किसान सम्मान निदी योशना का पैसा नहीं मिल रहा है तो कहां कैसे संपर्ख करें अगर आपको अब तक इस योशना का पैसा नहीं मिला है तो आप सबसे पहले अपने लेकपाल कानून गो और जिला कृशी अधिकारी से संपर्ख करें अगर वहां भी आपकी समस्या का समादा नहीं हो पाता है तो केंडरी कृशी मंतराले की तरफ से जारी टोल फ्री हेलप लाइन नंबर 155261 या 1800015526 पर संपर्ख करें यदि आपकी यहां से भी बात ना हो तो मंतराले की दूश्री नंबर 0123381092 पर संपर्ख करें पीम किसान योजना के लिए महत्वपून डॉक्यूमेंट पंजी करने के बाद किसानों को www.pmkisan.gov.in पर आवेदन भुकतान और अन्य विवरणों की स्थिती की जाँच करते रहना चाहिए जिससे इसके बारे में आप अपडेट वहें पीम किसान किस्थिती या पीम किसान लाबार्थियों की सूची की जाँच इस तरह से करें पीम किसान आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं मेन्यू बार पर किसान कॉर्णर पर क्लिक करें अब उस लिंक पर क्लिक करें जिससे लाबार्थी की स्थिती और लाबार्थी सूची लिखी गई हूँ जिस राज्जी का आप चेक करना चाहते हो उस राज्जी को सिलेक्ट करें यदि आप लाबार्थी सूची की जाँच करना चाहते हैं तो अपना रज, जिला, उपजिला, ब्लॉक और गाउं दर्च करें फिर रिपोर्ट प्राप्त करें पर टैप करें PM किसान योजना की लाबार्थी सूची देखने के लिए यहां क्लिक करें स्वेम पंजिकरित CSC किसान किस्थिती की जाँच यहां करें आपके बिजनस का सच्चा साथी